Good morning students, LAKSHYA में आप सभी का स्वागत है। मैं एस के भारती आज आप लोगों को INDUSTRIAL AUTOMATION के लेक्चर नंबर 3 में जो टॉपिक है एप्लीकेशन एरिया ऑफ ऑटोमेशन। सबसे इंपॉर्टेंट बात यही था कि हमें ऑटोमेशन कहाँ कहाँ यूज होता है, हमें एप्लीकेशंस बताइए सर। इस टॉपिक से काफ़ी हद तक ये क्लियर हो जाएगा आप लोगों को कि हमें ऑटोमेशन किन किन जगहों पर देखने को मिलता है, कहाँ कहाँ हम देखते हैं ऑटोमेशन। ऐसे मैंने जितना लिखा है ये बहुत ही थोड़ा है, 1% है। एप्लीकेशंस इसके ब्रॉड वे में हैं, इतनी ज़्यादा हैं, ठीक है, इतनी ज़्यादा हैं कि फिर आप उसको अगर कॉपी में मेंशन करेंगे तो कॉपी भर जाएगी। लेकिन मैं उसमें से इंपॉर्टेंट या कुछ ऐसी चीज़ें जो हमारे, हम, हमको जानने योग्य है या हम जानते हैं, उसको मैंने निकाल के रखा है। अगर आप उसको देखेंगे तो काफ़ी हद तक समझ में आने लगेगा। चलते हैं, समझते हैं। तो मैंने लिखा एप्लीकेशन एरिया ऑफ ऑटोमेशन, ठीक है। Practically automation is applicable in every day, every area of manufacturing industries. Manufacturing industries के सभी क्षेत्रों में ऑटोमेशन देखने को मिलता है। मैन्युफैक्चरिंग का मतलब होता है वैसा इंडस्ट्रीज जहां पर आप कोई गुड्स बनाते हैं, वैसा इंडस्ट्रीज जहां पर आप कोई गुड्स बनाते हैं उसको बोलते, बोलते हैं मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज। क्या बोलते हैं? Manufacturing industries. तो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में मैक्सिमम, क्योंकि मशीनें होंगी, ऑटोमेटिक मशीनें सब जगह लग रही हैं, चाहे वो शर्ट बनाने की कंपनी हो, चाहे बिस्किट बनाने की कंपनी हो, चाहे चिप्स बनाने की कंपनी हो, या कोई भी इंडस्ट्री हो, उसमें ऑटोमेशन आएगा ही। तो मैंने लिखा है कि जनरली मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में मोस्टली देखने को मिलता है। Some of the application area given below, मैंने कुछ कुछ, अ, एप्लीकेशंस एक जगह बना के रखे हैं, आप उसको देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। चलिए, सबसे पहले मैंने जो, जो अलग-अलग एरिया बनाया है, पहला लिखा है बिल्डिंग ऑटोमेशन। पिछली बार सिविल को एक बच्चे ने फ़ोन किया, सर आपने, अ, बताया था कि ऑटोमेशन में सारे ब्रांच का नाम लिया, सिविल का नाम ही नहीं लिया। ठीक, तो मैंने लास्ट बोला भी था कि बिल्डिंग ऑटोमेशन में सिविल का बात आएगा, तो मैं सबसे पहले इस बार सिविल को ही लेके आ रहा हूँ। सिविल ब्रांच वाले बिल्डिंग ऑटोमेशन में अपना ऑटोमेशन का यूज़ करते हैं, बिल्डिंग ऑटोमेशन नाम ही है इनका। तो मैं उसमें 2-3 पॉइंट लिखा हूँ, to control the automatic lift. अब सोचिए कि मैं यहाँ पर जहाँ पर हूँ इसमें भी एक लिफ्ट लगने वाला है। तो मैंने, अ, मकान मालिक साहब से पूछा कि सर, अ, कौन लगाएगा, तो बोले सिविल इंजीनियर आएगा। ठीक है, एग्जैक्टली सिविल इंजीनियर ही आपके पूरे मकान में या किसी बड़े बिल्डिंग में लिफ्ट का पूरा काम करता है। ठीक है, क्योंकि उसे पता है कि कहाँ पर किस वॉल का क-, कितना लेंथ विड्थ होता है, ये समथिंग कॉलम वगैरह के बारे में जानकारी उसी को होती है, कितना इसका स्ट्रेंथ होगा, कितना इसका, अम, फोर्स करेगा, मतलब समथिंग, उस सब, उन सब का टेक्निकल टर्म आप सिविल वाले जानते हैं, मैं तो हूँ नहीं तो उतना ज़्यादा जानूँगा नहीं, आप हमसे ज़्यादा जानते हैं सिविल वाले। तो साफ है कि भाई ऑटोमेटिक लिफ्ट लगाना है तो हमें बिल्डिंग ऑटोमेशन में यूज़ होगा, मतलब ऑटोमेशन आ रहा है। To control the automatic fire equipment, अरे हर घर में लगा रहता है यार, अरे हर बिल्डिंग में, मतलब बड़े-बड़े कमर्शियल बिल्डिंग में लगी रहती है, या बड़े-बड़े अपार्टमेंट में जाइएगा तो फायर इक्विपमेंट्स लगे रहते हैं। पता नहीं तुम देखा है कि नहीं देखा है, बड़ा-बड़ा मोटा-मोटा पाइप लगता है, आग लगी तो अपने आप ऑटोमेटिकली पानी का फव्वारा निकालने लगता है। Like sprinkler, sprinkler, smoke detector, ठीक है, मान लिया स्मोक डिटेक्टर भी लगा रहता है, स्प्रिंकलर भी लगा रहता है, पानी फव्वारा फेंकने लगता है, आग लग गई है ना, तो आग फायर डिटेक्ट करेगा, टे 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 आवाज़ करेगा और फव्वारा फेंकने लगेगा। तो ये सिविल इंजीनियर्स अपने घरों में या बिल्डिंगों में या फिर बड़े-बड़े मॉलों में इन सब का उपयोग करते हैं, तो ऑटोमेशन का ही पार्ट है ये। चलिए एक और है मेरे पास रोबोटिक्स, इस पे भी बात करते हैं। रोबोटिक्स में भी हम लोग यूज़ करते हैं। पहला क्या है, to control the motion of the robot, to control the motion of the robot. अच्छा सोचिए रोबोट क्या है, रोबोट क्या है पहले जानते होंगे रोबोट किसे कहते हैं आप। रोबोट, आपसे रोबोट पूछेंगे तो हाँ सर अरे जानते हैं ना। देखिए एक लड़का बोले कैसा होता है रोबोट, तो आदमी जैसा होता है वो। एक रोबोट फिल्म आया था रजनीकांत का, हम बोले हाँ हाँ सही समझा, लेकिन उसकी तो आकृति स्ट्रक्चर दे दी गई, हाथ पैर जोड़ दिया गया। एग्जैक्टली उसमें एक चिप है, उसको प्रोग्रामेबल डिवाइस बोलते हैं, जो उसके पास लगा रहता है और उसमें प्रोग्रामिंग कर दिया, उसके अकॉर्डिंग काम होता है। अब उसमें हाथ बना दिया, हाथ को मूवमेंट करा रहे हो, ठीक है, आदमी पैर बना दिया, पैर में ऐसे ऐसे मूवमेंट कर दिया मोटर लगा के, लो भाई आगे चल रहा है, तो आगे पीछे ऐसे घूम रहा है, तो उसमें मोशन आप अब कोई ज़रूरी कि आदमी बनाएंगे, हम ट्रक भी बना सकते हैं, वो भी एक प्रकार का रोबोट है। हम आपको रेलगाड़ी बना सकते हैं, छोटी सी गाड़ी बना सकते हैं, कुछ भी बना सकते हैं यार। रोबोट जो मूवमेंट करता है, ठीक है, प्रोग्राम के अकॉर्डिंग मूवमेंट करता है, रोबोट कहलाएगा। यस सर सही बोले आप। तो चलिए control the motion of the robot, जैसे मैं रोबोट हूँ, मेरे मोशन को कंट्रोल करेगा, मैं तेज चलूँ कि धीरे चलूँ, ठीक है, इसको कहते हैं यहाँ पर मोशन को कंट्रोल करना। To control the direction of robot, भाई मैं आगे जा रहा हूँ, अभी पता चला बायां मुड़ना है कि दाहिना मुड़ना है, ठीक, तो इसके लिए भी मैं रोबोट का ही, रोबोट में ही ऑटोमेशन ला के करूँगा। To control the gripper of the robot. अब चलिए मैं इसको एक बढ़िया एग्जांपल ले रहा हूँ। मैं रोबोट बनाया, मैं रोबोट इसलिए बनाया क्योंकि मेरे को वो खाना खिला सके बनाकर, करेक्ट, हमको खाना बनाने में बहुत आलसी होता है तो खाना बना के खिला सके। चलिए तो मैंने बनाया, तो वो उसको मैंने बोला किचन जाओ, तो मोशन के अनुसार किचन गया। मैं बोला धीरे धीरे जाओ, धीरे धीरे गया, ठीक। उसके बाद बोला ठीक है बर्तन पकड़ो, तो बर्तन पकड़ने के लिए अपने हाथ को ऐसे मोशन करवाया, नीचे से ऊपर गया हाथ, ठीक। लेकिन भाई बर्तन कैसे पकड़ेगा, ऐसे बर्तन पकड़ा जाएगा क्या? नहीं ना, ऐसे देखो नहीं बर्तन है, इसको ऐसे पकड़ेंगे पकड़ा जाएगा नहीं, आपको अंगुली को मोड़ना पड़ेगा ऐसे ग्रिप करने के लिए, तो अंगुली का मोशन अलग होगा, यस वही लिखा है, ठीक है। To the control the gripping gripper of the robot control, ठीक है, to pick and to pick To pick and place of object, ठीक है, किसी भी ऑब्जेक्ट को पिक करने के लिए या एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक ले जाने के लिए हम लोग रोबोट में ऑटोमेशन का प्रयोग करते हैं। चलिए, तो ये थोड़ा थोड़ा सा दो, अभी तो बहुत सारे हैं, मैं एक एक करके सबको लेके जा रहा हूँ। रोबोटिक्स में यूज हुआ, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। फिर है मेरे पास एरोस्पेस। देखिए एरोस्पेस के बारे में थोड़ा सा समझिए, मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ इसको हल्का सा, ताकि आपको और पूरा का पूरा कंप्लीट आ जाए इसमें। हाँ हाँ इतना ही है एरोस्पेस। देखिए चलिए एरोस्पेस पे बात करते हैं। एरोस्पेस तो आप देख रहे होंगे एरोस्पेस का मतलब आ, ये एक फ़ोटो से मैंने दिया, पता नहीं आपके वीडियोस में कितना छोटा है, अब इसका फ़ोटो का फ़ोटो है तो मैं कितना जा रहा हूँ नहीं जानता हूँ, लेकिन मेरे को जहाँ तक लग रहा है हम आपको देख के बता सकते हैं कि ये एक एरोप्लेन है, ये एक एरोप्लेन है और इस एरोप्लेन को देखिए छोटे-छोटे ऑटोमेटेड सिस्टम यहाँ एक लगा है, यहाँ एक मशीन लगे हैं और सभी मशीन, ठीक है, सभी मशीन जो है ये मशीनें हैं सब ये, ठीक है, ये मशीन अपने अपने सेक्शंस पे अपना वर्क कर रही है, ये ऑटोमेटिक तरीके से कर रही है। आपको कहीं भी दूर इस आसपास में जाके देखिएगा तो आदमी लोग दिखाई देगा, अदरवाइज सब के सब मशीनें एक दूसरे से कनेक्टेड हैं और सभी अपना अपना सेक्शन का वर्क कर रहे हैं, मशीनें ही वर्क कर रही नहीं, ऑटोमेटिकली आप एक प्लेन को काम देखते हैं। देखिए तो क्या कहता है, पहले हम लोग चलिए एरोस्पेस में कहाँ कहाँ होता है उपयोग सर ऑटोमेशन का। पहले तो air air traffic locate and control the position of aircraft, that is air traffic control. Plane उड़ रही है, कितने हाइट पे है, कितने स्पीड पे है, कहाँ उड़ रही है, कौन सा है, कि लॉन्गिट्यूड क्या है, लैटिट्यूड क्या है, ये सब सारी जानकारी हमारे इसी ऑटोमेशन के द्वारा, ठीक है, डिवाइस से मिलती है। इसको हम लोग अंग्रेजी में यहाँ बोलते हैं एटीसी, एयर ट्रैफिक कंट्रोल। इसमें ऑटोमेशन यूज होता है और उसी ऑटोमेशन के तहत हमें जानकारी मिलती है। चलते हैं next, to loading, unloading, scanning the passengers goods. अरे यार सही बात है, लोडिंग का मतलब पैसेंजर को चढ़ाना, अनलोडिंग पैसेंजर को उतारना, स्कैनिंग सामान का, स्कैनिंग ऑफ पैसेंजर्स। जब जाओगे ना तो तुम कहीं ई तो छोड़ के नहीं जा रहे हो, ठीक है, क्या बोलेंगे, आ, क्या आप इसमें तो लेके नहीं जा रहे, कुछ गन्स वगैरह तो लेके नहीं जा रहे हैं, कोई ज्वेलरी वगैरह तो लेके नहीं जा रहे हैं। तो ये सब चीज़ का चेकिंग होता है एयरपोर्ट पे, ठीक है, वो अपना अपना कस्टम वाले करते हैं, ठीक है, कस, <clears throat> तो आगे बढ़ते हैं। दूसरा है अगला, to observe the climatic control, climatic condition and make proper communication. Make proper communication, climatic control का मतलब हो गया हम लोग का जो वातावरण है इसको पूरा मतलब करने के लिए एरोस्पेस, मतलब ऊपर सैटेलाइट लगी है, उस सैटेलाइट में भी एरोस्पेस आ रहा है और उसी से हम लोग वहाँ से हम लोग को सिग्नल भेजता है कि नहीं कल आंधी आने वाली है, परसों बरसात होने वाला है, कल कड़ाके की धूप लगेगी। ये सारी सारी जानकारी आपको एरोस्पेस के थ्रू सैटेलाइट से हम लोगों को मिलता है, ठीक है। इस सब में ऑटोमेशन आ रहा है, सारे के सारे में ऑटोमेटिक सिस्टम है, ऑटोमेटिक मशीनें हैं और ऑटोमेटिक मशीन ही तो सैटेलाइट है, वहाँ से सारा सिग्नल हमें भेज रहा है, ठीक है। तो आपको मैंने एरोस्पेस में भी तीन चार नाम बताए। ऐसे मैं आप मैं मैं लिख रहा हूँ, ये हो सकता है मेरे से ईजी लैंग्वेज में आप लिख पाएँ या मेरे से ईजी लैंग्वेज में आपको जानकारी मिल जाए, मे भी हो सकता है। चलिएगा आगे बढ़ते हैं, रेलवेज। आइए रेलवेज में थोड़ा देखें, रेलवेज और ऑटोमोबाइल दोनों है साथ साथ लेके चलते हैं, लेकिन ऑटोमोबाइल तो बाद में देखेंगे, पहले रेलवेज। मैंने रेलवे का एक फॉर्म फोटो दिया है छोटा सा, जिसमें कि दिख रहा है कि एक ऑटोमेटिक लिफ्ट सिस्टम ट्रक से सामान निकाल कर, ट्रक से सामान उठाया और सीधे ट्रेन वाला, ये जो ट्रेन है, ये देखिए ट्रेन, ये जो ट्रेन है, ये वाला, ये ट्रेन है, ठीक है। और इसी जगह पर, ठीक है, ये ट्रेन है तो इसी जगह पर ये ट्रेन है, इसी जगह पर सब कुछ मतलब लो, लोड करेगा इस कंटेनर को इसके अंदर, और फिर जब पूरा लोड हो जाएगा तो आराम से ट्रेन चल जाएगी, ठीक है। तो कहता है तो कंट्रोल द सिग्नलिंग, पहले तो इसको छोड़िए, पहले इसमें आइए, control the signalling system to avoid accident. सबसे पहले रेलवे में सिग्नलिंग सिस्टम ऑटोमेशन से होता है। आजकल जाइए ना, पहले क्या होता था ना, मैं बताता हूँ। ट्रेन जहाँ पर सिग्नल होता है वहाँ पर एक हाथ से ऐसे करता था, ऐसे करता था, ट्रैक ठीक हो जाता था। और ठीक है, उसमें आ, पता नहीं तुम लोग जानते हो कि नहीं जानते, तो देखा होगा एकदम, आजकल भी वो बहुत जगह होता है। ये पोल है और यहाँ पर सिग्नल वाला ना लटकने वाला रहता है, ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे रहेगा, ठीक। ये नीचे ऊपर होते रहता है, लटकता है, यही सिग्नल देता है। लाल बत्ती को ढक देगा तो हरा बत्ती दिखेगा, हरा बत्ती को ढक देगा तो लाल बत्ती दिखेगा। तो ऐसा मतलब ये पहले ऑटो और माने मैनुअल हुआ करता था, अब है ऑटोमेटिक, ठीक है। सीधे एलईडी लाइट लगा दिया और सीधे एक केबिन रूम से जोड़ दिया गया। अगर ट्रेन आने वाली है ग्रीन लाइट जला दो, पूरे ग्रीन लाइट जल गई और ट्रेन तेज़ी से निकल जाएगी। अगर ट्रेन रोकना है रेड लाइट जला दो, रेड लाइट, मतलब सारा कुछ ऑटोमेटिक मशीन्स हो गया। अगर कभी स्टेशन मास्टर के केबिन में आप जाइएगा तो देखिएगा उसका पूरा ऑटोमेशन रहता है, मतलब उसके स्क्रीन पे सब कुछ दिखता है कि उस जहाँ से उसका एरिया है उस स्टेशन का उतना दूर में कितने कहाँ कहाँ से ट्रेनें आ रही हैं, कितने बजे कौन ट्रेन आएगी, ठीक है, सारा कुछ, कौन से रास्ते में कौन से ट्रेनें हैं, कब रेड लाइट है, कहाँ ग्रीन लाइट है, सब उसको पता चल रहता है। सारा का सारा खेल ऑटोमेशन का है। Control the automatic tracks changing system, सब में ऑटोमेटिक ट्रैक्स चेंजिंग सिस्टम भी, ठीक है, इसका पार्ट है, ठीक है, ऑटोमेशन का ही पार्ट है। Automatic opening and closing the railways door, railways door को ऑटोमेटिक कंट्रोल करने के लिए, यानी कि जस्ट देखो इस लास्ट वाले का सुनो, दिल्ली गए थे हम, तो वहाँ पर जैसे मेट्रो में चढ़ने जा रहे थे हमको लगा गेट खोलना पड़ेगा, नहीं अपने आप गेट खुलता है, ठीक है। ट्रेन जैसी रुकेगी गेट खुलता है, ट्रेन निकल चल, चलने के लिए दस रहेगी, बस गेट अपने आप बंद हो जाएगा। वहाँ कोई आदमी नहीं रहता है गेट बंद करने के लिए, तो ये ऑटोमेटिक सिस्टम है। चलिए, तो यहाँ पर तो इसको नहीं लिखा, कंटेनर वाला भी होता है, गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में ऑटोमेटिक मशीन्स लगी हैं, ऊपर में देख लीजिए ये सब सब मशीन्स लगी हैं और इसी से गुड्स को ट्रांसफ़र किया जाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। ऑटोमोबाइल्स में भी इसका यूज होता है। कहाँ यूज होता है? ऑटोमोबाइल्स। तो अरे भाई एकदम सिंपल सा फोटो मैंने डाला है कि एक ऑटोमोबाइल का स्ट्रक्चर बनाया, ढांचा, और इसमें मैं चेचिस डालूंगा, ऊपर से कवर डालूंगा, शीशा डालूंगा, गेट डालूंगा, सब कुछ कर देंगे। तो ये एक प्रकार का कार नहीं हुआ। और कार बनाने के लिए आदमी नहीं लगा है जी, मशीन लगा है। यही तो मैं बताना चाह रहा हूँ, कार बनाने के लिए मशीन लगा हुआ है और ये मशीन ही कार को डिज़ाइन कर रहा है, यानी ऑटोमेशन यहाँ भी आ गया। क्या लिखा है? Assembly various part of together automatically. अपने आप बहुत सारे पार्ट को एक साथ जोड़ने के लिए हम लोग ऑटोमेशन का प्रयोग करते हैं। Adjusting the colour combination and painting of vehicle. ठीक, मान ले कलर कॉम्बिनेशन, यहाँ ब्लैक लगाना है, यहाँ ग्रीन लगाना है, कलर कॉम्बिनेशन कैसे होगा, इसमें उसका मिक्सचर कलर का कैसे होगा, और इसमें स्प्रे करके पेंटिंग भी करेगा, सब कुछ करने का काम ऑटोमेशन से होता है। ट्रांसपोर्टेशन ऑफ असेंबल्ड व्हीकल, मतलब from one section to another section for of manufacturing unit. Tata company जहाँ बनाती है जमशेदपुर में, टाटा की बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, वहाँ कार बनी। अब कार तुम्हारे घर तक आएगी, कैसे आएगी जी? उड़ के तो नहीं आएगी, चल के या उसको लोड करके एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में हम लोग ऑटोमोबाइल का प्रयोग करते हैं। बड़े-बड़े ट्रकों में आराम से डाल दिया जाता है और उसके बाद लेके आया जाता है। ठीक, अगर आपको मान लिया आपकी जॉब विशाखापत्तनम में है या फिर आपकी जॉब केरल में है, तो वहाँ से कार चला के आना बहुत टफ काम होगा, तो वहाँ से ट्रक चलती है, ट्रक मतलब आ, कार को ले जाने वाली। तो वो ऑटोमोबाइल में भी तो ऑटोमेशन ही होता है, ऑटोमेटिक चलती है सब कुछ, ये सारा का सारा ऑटोमेशन है। ठीक है, ऑटोमेशन सेक्शन में, ऑटोमेट ऑटोमोबाइल सेक्शन में आप देख रहे हैं ऑटोमेशन कहाँ कहाँ यूज होता है। चलते हैं नेक्स्ट आगे के टॉपिक पे। टेलीकॉम क्षेत्र में, टेलीकम्युनिकेशन के क्षेत्र में भी आपका, ठीक है, टेलीकम्युनिकेशन के क्षेत्र में भी आपका ऑटोमेशन आता है। कहाँ कहाँ होता है? प्रॉपर कम्युनिकेशन सैटेलाइट के थ्रू। अभी थोड़ी देर पहले सैटेलाइट का बात भी कर रहे थे, एरोस्पेस में ले आए थे, तो यहाँ अलग से टेलीकॉम आ गया तो सैटेलाइट यहाँ मिलेगा ही, टेली सैटेलाइट एंड रिसीवर, ठीक है, सैटेलाइट भेजेगा सारे सिग्नलों को, पूरा ऑटोमेशन है। सैटेलाइट तो पूरा फुल्ली ऑटोमेशन है, पूरा ऑटोमेटिक काम करता है। Wireless communication between two mobile set, दो मोबाइल सेट के बीच में वायरलेस कम्युनिकेशन होगा। टेलीकॉन्फ्रेंसिंग, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग सर्विस, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग का मतलब होता है जैसे आजकल तुम लोग कैसे, हम लोग अगर मेरा क्लास चल रहा है, अगर आप बोलेंगे नहीं सर हम लोग को क्लास ले लीजिए गूगल मीट पे, तो टेलीकॉन्फ्रेंसिंग कॉन्फ्रेंसिंग हुआ। गूगल मीट पे एक तरह से टेलीकॉन्फ्रेंसिंग करेंगे हम लोग उसको, ठीक है। तो ये भी एक टेलीकॉम क्षेत्र में ये ऑटोमेशन का प्रयोग आप देखते हैं।
चलिए नेक्स्ट आते हैं मेडिकल क्षेत्र में। मेडिकल क्षेत्र में भी ऑटोमेशन का प्रयोग होगा, एकदम होगा मेडिकल क्षेत्र में तो जरूरी है सर। आप देख रहे हैं एक आदमी लैब में बैठा है और एक ढेर सारे ऑटोमेटिक मशीनों से घिरा है, अकेले ये सारा मशीन को रेगुलेट कर सकता है, ठीक है, क्योंकि ये टेक्नीशियन है और उसी की मशीन को चलाने के लिए बना है। तो ये मशीनें करती क्या है, आजकल की मशीनें तो ऑपरेशन तक करने लग गई हैं, डॉक्टर की ज़रूरत ही नहीं है, डॉक्टर को हटाओ, आ, मशीन ही ऑपरेशन करेगा, सारा काम वो करके दे देगा, ठीक। चलिए medical surgery through the robot, robot के द्वारा देख लो क्या लिखा, पढ़ो अच्छा से। आ, मेडिकल क्षेत्र में क्या लिखता है कि मेडिकल सर्जरी थ्रू रोबोट, ये ऑटोमेशन का पार्ट है। Scanning of internal parts of human body, आपके अंदर के किसी पार्ट में कुछ खराबी आ गया, फेफड़ा में, ठीक है, आप बोलते नहीं है सर अभी हमारे मिस्टर लालू प्रसाद यादव जी का किडनी चेंज हुआ है, ठीक है, फिर आपके किसी भी पार्ट में कुछ भी चेंज हो, कुछ भी खराबी हो गया अंदर का, तो उसके लिए हम ऑटोमेटिक मशीन का प्रयोग करते हैं और अंदर की चीज़ों को पता कर लेते हैं, और फिर उसको अगर वो प्रॉब्लम है तो डॉक्टर उसके लिए दवा देता है। चलते हैं स्कैनिंग, एमआरआई, और ये देखो दुकान में जाते अथी हॉस्पिटल जाओ तो स्कैनिंग, सीटी स्कैन करा के लाइए, नहीं एमआरआई करा के लाइए, ऐसा कुछ बोला जाता है। हाँ हाँ, यही सब शब्द है। और इस इन सबको कराने जब जाइएगा तो मशीनों के नीचे डाल देगा आपको, एक बड़ा सा सुला देगा और मशीन में इसे कर देगा, आप उसमें कुछ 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 रेज आएगा और कुछ देर के बाद बहुत सारा फोटो बन के आ जाएगा, ठीक है। डॉक्टर इन डॉक्टर लोग जानता है कि क्या किया हो, ठीक है, लेकिन हम हमको ये देखना है कि वो मशीन जो है ऑटोमेटिक है और उस मशीन से आपका पूरा इंटरनल बॉडी का पूरा पार्ट्स का जानकारी मिल गया। चलते हैं आगे बढ़ते हैं हम लोग के पास। नेक्स्ट है प्रोसेस इंडस्ट्रीज। कौन सा इंडस्ट्रीज? प्रोसेस इंडस्ट्रीज। चलिए प्रोसेस इंडस्ट्रीज में भी हमारा ऑटोमेशन होता है। क्या क्या है? तो control the various parameters such as temperature, liquid, ठीक है। देखिए अगर मान लीजिए प्रोसेस इंडस्ट्रीज में जा रहे हैं, जैसे हमारे बिस्किट बनाने वाली कंपनी में गया, वहाँ वो एक प्रकार का प्रोसेस इंडस्ट्रीज है, तो वहाँ हमें देखेंगे कि कितना टेम्परेचर पे आ, मतलब मैदा को गूंथना है, टेम्परेचर कंट्रोल करेंगे, लिक्विड लेवल, पैरामीटर्स, बहुत सारे temperature, liquid level, flow, pressure, humidity, auto, सबको हम लोग को एक साथ ऑटोमेटिक देखना है, ठीक है। ऐसा थोड़ी जो है कि थोड़ा धूप आ जाएगा तब काम करेंगे। हम लोग के घर में ऐसा होता है, कुछ मैनुअल सिस्टम ऐसे होते हैं जो हम लोग क्लाइमेटिक मतलब निर्भर रहते हैं, बट नहीं, ऑटोमेशन सिस्टम आ जाने से सारा का सारा ऑटोमेटिक हो गया और ऑटोमेशन मशीन से ही सारा चेंज हो जाता है। Control various batch process, various batch process, batch process का मतलब एक बार में ढेर ढेर सारे सामान, कितने कितने सामान एक साथ निकलेंगे। जैसे मान लिया कि मैं बिस्किट बनाने वाली कंपनी में गया, एक बार में 500 बिस्किट बन के निकली, ठीक है, लेकिन 500 क्या फेंक देंगे क्या? नहीं, उसमें से 50 बिस्किट लेंगे और उसको एक डब्बे के अंदर डाल देंगे, ठीक है, फिर 50 बिस्किट लेंगे, एक डब्बे के अंदर डाल देंगे। इसको कहते हैं बैच ऑपरेशंस। एक साथ ढेर सारे मतलब गुड्स को एक जगह से दूसरे जगह सेट करना। Transportation, assembling, packaging and various product, इस सारे के सारे ऑटोमेशन से हो रहे हैं। ट्रांसपोर्टेशन, अरे ले जाना है, ठीक है, एक जैसे असेंबलिंग, Transportation, assembling, packaging of various packet, ठीक है, प्रोडक्ट्स, अलग-अलग प्रोडक्ट्स का असेंबलिंग भी करना है, अलग-अलग प्रोडक्ट्स का ट्रांसपोर्टेशन भी करना है और अलग-अलग प्रोडक्ट्स का पैकेजिंग करना है। सारे काम मशीन से होते हैं। आप मशीन्स, आप कभी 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 भी इंडस्ट्री नहीं मूव किए हैं, आप एक बार इंडस्ट्री मूव कीजिए। इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग करना होता है आप लोगों को, तो आप मूव कीजिए, तो आपको एहसास होगा कि हाँ इंडस्ट्री एक ऐसा चीज़ है जहाँ फुल्ली ऑटोमेटेड हो गया है, जहाँ पर हम आदमी लोगों की संख्या एकदम नहीं की ज़रूरत पड़ती है और, और सारा काम मशीन करने लगा है। ठीक है, तो ये था एक छोटा सा मेरा लेक्चर जिसमें मैंने आपको बताया कि ऑटोमेशन का एप्लीकेशन, ऑटोमेशन की दुनिया में कौन-कौन सा हम लोग एप्लीकेशंस ऑटोमेशन की दुनिया में क्या है, इसको मैंने आज समझाया। छोटा सा लेक्चर था, बहुत बहुत हार्ड नहीं है, इजी है, आप लिख सकते हैं, आप अपने से भी इसको सर्च करके लिख सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो अब, अब हम आपको, आप, मैं आपको क्या पढ़ाऊँगा वो देख लीजिए। नेक्स्ट लेक्चर के बारे में बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उसमें हम लोग दो थी, element of automation, element, element, अरे ऑटोमेशन किस किस चीज़ों से बना है, हाँ जी एकदम सही समझे, ठीक है, तो कोई भी चीज़ एलिमेंट से बन के मिल के बनता है, यस, किन किन कौन कौन छोटे छोटे कंपोनेंटों को मिलाएंगे तब एक कंप्लीट ऑटोमेशन सिस्टम बनेगा। फिर हम लोग बढ़ेंगे टाइप्स ऑफ ऑटोमेशन, ठीक है, टाइप्स ऑफ ऑटोमेशन, ऑटोमेशन कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, मैंने कौन कौन सा शब्द बोला उसको लिख लीजिए, थोड़ा सा आगे पढ़ के रखिएगा। Element, element, element of automation, element of automation, element of automation. दूसरा ये पहला अगला लेक्चर होगा। दूसरा जो लेक्चर होगा उसमें लिखा होगा types of automation, types of automation, types of automation. तो ये दो लेक्चर्स और आने वाले हैं, मतलब कंटिन्यूटी में ये एक लेक्चर होगा और ये लेक्चर होगा, ठीक है। अच्छे से पढ़िए और अपने यूनिट को देखते रहिए। किसी भी तरह की कोई परेशानी होती है बस व्हाट्सएप ग्रुप में आप होंगे या फिर मेरा फ़ोन नंबर आपके पास होगा, उस नंबर पे आप कंसल्ट कर सकते हैं। चलिए इस लेक्चर में इतना ही। Thank you, thank you very much.